प्रिक्ट ग्यान पर आप सबी दोस्तों का एक बार फिर दिल से स्वागत हैं दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि कई बार मैच में ऐसे मोकी भी आते हैं जब गेंदबाज अपने बल्ले से ऐसी पालिया खेल जाते हैं जिसकी किसी को भी उबीद नहीं होती दोस्तों इसी को देखते हुए आज हम मेरी इस वीडियो के जरिये बात करेंगे गेंदबाजों के द्वारा खेली गई पांच ऐसी पालियों के बारे में जिने खेलने के बाद एक नया विश्वर रिकॉर्ड बन गया और तो और यह विश्वर रिकॉर्ड आज तक कोई भी अन्य फिलाडी नहीं तोड़ पाया आईए दोस्तों जानते हैं कि कों से हैं ये पांच गेंदबाज जिनोंने अपने बल्ले से विश्वर रिकॉर्ड बना दिये थी दोस्तों इस लिस्ट में पांचवे नंबर पर आते हैं उस्टेलियाई टीम की और से खिलने वाले ओफिस्विन गेंदबाज एस्टन एगरा दोस्तों अगर बात की जाए उस्टेलियाई टीम के इस ओफिस्विन गेंदबाज के बारे में तो इस गेंदबाज ने इंग्लेंड के खिलाफ टेस्ट मैच में नमबर 11 पर वल्लेबाजी करते हुए 97 रनों की नावास पारी खेल कर एक नया विश्वर रिकॉर्ड कायम किया था जो आज भी नमबर 11 पर टेस्ट मैचों में खेली गई सबसे बड़ी पारी है दोस्तों इस लिस्ट में चोथे नमबर पर आते हैं उस्टेलियाई टीम की और से खेल चुकी तेज गेंदबाज जेसन गिरस्पी दोस्तों अगर बात की जाए उस्टेलियाई टीम के इस तेज गेंदबाज के बारे में तो इस खिलाडी को कप्तान रिकी पॉंटिंग में बंगला देश की खिलाब नाइट वोच्मेन के तोर पर बल्ले बाजी के लिए भेज दिया था जेसन गिलस्पी ने इस मैच में बतोर नाइट वोच्मेन दोरा शतक जड़कर इतिहास रच दिया था नाइट वोच्मेन के तोर पर दोरा शतक लगाने वाले जेसन गिलस्पी विश्व के इकलोदे बल्ले बाज हैं दोस्तों इस दिश्ट में तीसरे नमबर पर आते हैं भारतीय टीम की और से खेल चुकी तेज गेलबाच अजीद अगरकर दोस्तों अगर बात की जाए अजीद अगरकर के बारे में तो इन्होंने जिंबावे के खिलाफ एक वंडे मैच में नमबर आट पर वल्ले बाजी करते हुए मात्र 21 गेलदों पर 4 चोके और 4 शकों की मतस्ते 50 अगन ठोक दिये थी जो आज भी नमबर आट के बल्ले बाज द्वारा बंडे क्रिकेट में लगाया गया सबसे तेज अर दिशा तक है दोस्तों इस टिस्ट में दूसरे नमबर पर आते हैं मात्री टीम की और से खेल चुके और स्पिन गेलबाच हरवजन सिंग दोस्तों अगर बात की जाए हरवजन सिंग के बारे में तो इस खिलाडी ने साल 2010 में न्यूजिलेंड के खिलाफ टेस्ट मैच में नमबर आट पर बल्ले बाजी करते हुए लगातार दो पारियों में दो शतक ठोक दिये थे हरवजन सिंग को छोड़कर कोई भी अन्य खिलाडी नमबर आट पर बल्ले बाजी करते हुए लगातार दो पारियों में दो शतक नहीं लगा पाया है दोस्तों इस लिस्ट में सबसे उपर पहले नमबर पर आते हैं पाकिस्तान की ओरते खेल चुके बाए हाथ के तेज गीदबाज वसीम अकरम दोस्तों अगर बात की जाए वसीम अकरम के बारे में तो इन्होंने जिंबावे के खिलाब टेस्ट मैच में 252 रनों की शांगदार पारी के दोरन 12 जवरतस चक्की जड़ दिये थे वसीम अकरम को छोड़ कर कोई भी अन्य बल्लेबाज टेस्ट मैच की एक पारी में 12 छक्के नहीं लगा पाया है दोस्तों अगर आपको दीगे जानकारी पसंद आई हो तो प्लेस वीडियो को लाइक करें और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें धन्य बाए